नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर गौतम, मेरा medicine and health channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, मेरा channel पर आज का विषय DOGS BITES या कुत्ते के काटना। तो दोस्तों, पागल कुत्ते कभी भी किसी को भी काट सकता है और एक बार ये पागल कुत्ते किसी को काट लेता है तो उसको Rabies डिजीज होने का डर रहता है। तो Rabies डिजीज होने के बाद जो सिम्टम या लक्षण दिखाई देता है वो पहले जान लेना जरूरी है। तो दोस्तों, पागल कुत्ते काटने के बाद जिसे Rabies डिजीज होता है उसे पानी से बहुत डर लगता है। वो पेशेंट पानी के नजदीक जाना नहीं चाहता, पानी पीने से भी उसको दिक्कत होता है और किसी भी काम में वो अति सक्रियता दिखाई पड़ता है। साथ ही साथ Rabies डिजीज होने पर हल्का बुखार भी रहता है, सिर में कभी कभी दर्द भी होता है, गर्दन में भी सूजन के साथ दर्द महसूस होता है। और इस डिजीज के कारण पेशेंट को चिंता रोग पकड़ लेता है। वो कभी भी किसी भी विषय पर ज्यादा से ज्यादा चिंता करने लगता है। बेकार का अननेसेसरी विषय पर भी वो पेशेंट ज्यादा चिंता करने लगता है। पेशेंट को निगलने में तकलीफ होता है। कोई भी खाद्य पदार्थ या भोजन वो आसानी से निगल नहीं पाते हैं और पेशेंट को हृदय की गति या हार्ट बीट वो अनियमित हो जाता है। वो ज्यादातर तेज गति से चलना शुरू हो जाता है और इसी लक्षण के चलते हमें मालूम पड़ता है पेशेंट को Rabies डिजीज हुआ है। और एक बार किसी पागल कुत्ते ने काटने के बाद सबसे पहला जो काम हमें करना है, जिस जगह पर वो काटा है उस जगह को साबुन से या एंटीसेप्टिक से धोना चाहिए। रनिंग वाटर में उसको रगड़ रगड़ कर अच्छा तरह से बहुत देर तक, आधा घंटे से 1 घंटा तक भी उस जगह पर वॉश करना चाहिए।
और साथ ही साथ कुछ दिनों तक, कम से कम 4 से 5 दिनों तक वो कुत्ते पर नजर रखना चाहिए, जो कुत्ते के हालत कैसे होता है, उसके पागलपन के दौरा पड़ता है या उसको मौत हो जाता है। अगर उसे मौत हो जाता है या पागलपन के दौरा पड़ता है तो ये चिंता का विषय होता है। जिसे कुत्ते ने काटा है उसको Rabies जरूर हुआ होगा। अरे एक बार ये डिजीज हो जाता है तो उसको Rabies वैक्सीन लगाना बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि ये डिजीज होने के बाद कोई भी दवाई, कोई भी ट्रीटमेंट पेशेंट पर असर नहीं करता है। पेशेंट कभी भी वो नॉर्मल नेचुरल नहीं हो सकता है। पेशेंट कभी भी नॉर्मल लाइफ में वापस नहीं आ सकते हैं। धीरे धीरे पेशेंट का health अवनति की ओर चलने लगता है एवं कुछ ही दिनों के अंदर उसका मौत भी हो सकता है। तो इसलिए ये डिजीज से बचने के लिए तुरंत वैक्सीन लगाना बहुत जरूरी है। इसीलिए स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर सही वक्त पर डॉक्टर के पास जाके वैक्सीन लगा लेते हैं तो चिंता के कोई बात नहीं होता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर मेरे video आपको अच्छा लगता है तो जरूर लाइक, शेयर, कमेंट्स करना एवं मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।